दोस्तों नमस्कार। याद करिए 19 मई 2023 इस देश में एक अनाउंसमेंट हुआ था और एक अफरा तफरी का माहौल बनाने की कोशिश की गई थी। वो अनाउंसमेंट क्या था उसकी हम चर्चा करेंगे और किस तरह से अफरा तफरी करने की कोशिश की गई थी, मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन फ्लोट की गई थी। और उस समय भी मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था कि ये कुछ नहीं होने वाला है, भारत में कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। और वो वीडियो इतना पसंद किया गया कि आज भी अगर आप मेरे चैनल पे देखेंगे तो करीब सात लाख से ज़्यादा लोगों ने उस वीडियो को देखा है। दोस्तों, आज हम उसी की एक और कड़ी में आगे बढ़ते हैं। 19 मई 2023 को आरबीआई ने क्लीन नोट पॉलिसी के तहत 2000 रुपए के नोट को वापस लेने की घोषणा की थी। बहुत सारे न्यूज़ चैनल और बहुत सारे कमेंटेटर्स ने ये बोलना शुरू किया था कि नोटबंदी दोबारा आ गई। दोस्तों, ये नोटबंदी नहीं थी, उस समय भी मैंने कहा था और आज भी कह रहा हूं। 2000 का नोट लीगल टेंडर आज भी है और बना रहेगा, लेकिन इसको सर्कुलेशन में हटाया गया है क्लीन नोट पॉलिसी के तहत, क्योंकि कोई भी नोट अगर पांच साल तक बाजार में रहता है तो उसकी कंडीशन खराब होने की उम्मीद होती है, ट्रांजैक्शंस में दिक्कत आ सकती है। तो आरबीआई ने उस क्लॉज का फायदा उठा के ये घोषणा करी कि हम 2000 का नोट वापस ले रहे हैं। और उस समय करीब तीन लाख छप्पन हजार करोड़ की जो करेंसी थी वो 2000 के नोट में थी। तो लोगों को लगा कि एक बार फिर लाइन में लगना पड़ेगा, धक्के खाने पड़ेंगे, बैंकों में क्राइसिस होगा। ऐसा कुछ नहीं था। अगर आप ध्यान से देखें तो काफी समय से आरबीआई और बैंक्स 2000 के नोट जब भी आप बैंक काउंटर पे जाते थे तो आपको नहीं देते थे, जब मांगते थे, रिक्वेस्ट करते थे तो वो देते थे, नहीं तो 2000 के नोट का सर्कुलेशन धीरे-धीरे बैंकों ने खुद ही बंद कर दिया था। दोस्तों, जब demonitization हुआ था तब भी मैंने कहा था कि 2000 के नोट का कोई औचित्य नहीं, क्योंकि एक तरफ आपने 2000 का नोट रिलीज किया और साथ में 500 रुपए का नोट रिलीज किया, डिनोमिनेशन में बहुत ज्यादा फर्क था। अगर किसी के पास बैंक ने 2000 रुपए का नोट दे दिया और बाजार में उसको जाके सब्जी खरीदनी है या घर का राशन खरीदना है और दो तीन सौ रुपए का खर्चा करना है, तो 1500 रुपए, जिसको एक्सचेंज कहते हैं, चिल्लर कहते हैं, रिफंड कहते हैं, दुकानदार के द्वारा करना बहुत मुश्किल था। इसीलिए 2000 का उस समय भी कोई लॉजिक नहीं था। और जब आरबीआई ने क्लीन नोट पॉलिसी के तहत 2000 का नोट वापस लिया तो ये एक सही कदम था।
लेकिन कुछ ऐसी चीजें हुई हैं पिछले दिनों, अगर हम उसकी चर्चा करेंगे तो बहुत सुखद अनुभव होगा। जाते जाते 2000 का नोट भारत की अर्थव्यवस्था और बैंकिंग सिस्टम को एक बूस्टर का काम करके जा रहा है, और वो क्या है उसकी चर्चा मैं आपसे करूंगा। मीनवाइल आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और अगर आपने ये चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप SUBSCRIBE भी कर सकते हैं। दोस्तों, तीन लाख छप्पन हजार करोड़ जो 2000 के नोट के रूप में हिंदुस्तान में प्रचलित था, उसमें से करीब 93 परसेंट तीन लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए वापस बैंकों में आ गया है। और जो तीन लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए वापस बैंकों में आया है, उसमें से करीब ए सत्तासी परसेंट, अगर हम ये कहें कि उसका सत्तासी परसेंट बैंकों में डिपॉजिट हुआ है और तेरह परसेंट ऐसा है जो लोगों ने 2000 का नोट दे के वापस बदले में दूसरी करेंसी ले ली है अपने खर्चे के लिए। और जो अभी भी सर्कुलेशन में है वो है करीब चौबीस हजार करोड़ रुपए 2000 की संख्या में, जो करीब सात परसेंट बनता है। अब सवाल यह है कि अभी हफ्ता बाकी है और उम्मीद है कि बहुत सारे लोग जो भूल गए होंगे, चूक गए होंगे, वो बची हुई करेंसी को भी कंज्यूम कर लेंगे। हो सकता है कि दो तीन परसेंट रह जाए, जो करीब पांच से सात या दस करोड़, दस हजार करोड़ के आसपास होगा। तो वो चिंता की बात नहीं है, क्योंकि शायद ये वो लोग होंगे जिन्होंने या तो ब्लैक मनी रखा होगा जो इस्तेमाल करना नहीं चाहते होंगे, या कुछ ऐसे लोग होंगे जो रख के भूल गए होंगे। अब भूलने के क्या कारण है ये हमें नहीं पता। लेकिन दोस्तों, जब हम आगे बात करते हैं इसकी कि इसका फायदा ओवरऑल इकोनॉमी को क्या हुआ, ये बड़े इंटरेस्टिंग आंकड़े हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एक स्टडी करी और बहुत ही इंटरेस्टिंग सुखद आंकड़े सामने आए। सबसे पहले तो जो एक लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए बैंकों में आया, उससे बैंकों में एफडी काफी तेजी से बढ़ा। तो जो हमेशा बैंकों के पास एक लिक्विडिटी क्राइसिस होता था वो नहीं हुआ। RBI को ज्यादा नोट जारी नहीं करने पड़े और बैंकों के पास लिक्विडिटी आ गई, जो बैंकिंग सिस्टम के लिए एक बहुत सुखद अनुभव है। और जब एफडीज बैंकों के पास आती हैं या बाकी चीजें आती हैं तो बैंकों को आगे लोन देने में सुविधा होती है, लिक्विडिटी बढ़ जाती है। इसी के साथ जिन लोगों के पास 2000 के नोट थे और जो बैंकों में नहीं रखना चाहते थे, उन्होंने बाजार में जाके खर्चे किए। खर्चे इस हद तक हुए कि हिंदुस्तान की जो एक्सेस कंजम्पशन की बात कर रहे हैं 2000 नोट के कारण करीब पचपन हजार करोड़ रुपए का एक्स्ट्रा कंजम्पशन हुआ है, क्योंकि लोगों ने 2000 रुपए के नोटों को बैंकों में रखने की जगह खर्चना समझा।
और ये नोट पचपन हज़ार करोड़ रुपए अगर आज मार्केट में जाते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि कितनी इंडस्ट्रीज, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज और लार्ज इंडस्ट्रीज को फ़ायदा होता है, इकोनॉमी में फ़ायदा होता है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होता है। और भारत सरकार को अगर मैं ऑन एन एवरेज 18 परसेंट भी, क्योंकि ये जितना खर्चा हुआ होगा ये लग्जरी गुड्स में हुआ होगा, दाल रोटी के लिए तो कोई 2000 के नोट खर्चेगा नहीं अलग से, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये व्हाइट गुड्स और लग्जरी गुड्स में खर्चा हुआ होगा, गाड़ियाँ खरीदी होंगी, घड़ियाँ खरीदी होंगी, बाकी व्हाइट गुड्स खरीदे होंगे, तो 18 परसेंट की दर से अगर हम लगाएँ तो करीब भारत सरकार को भी ऑन एन एवरेज मुझे लगता है दस हजार करोड़ का एडिशनल जीएसटी मिला होगा। तो भारत सरकार का भी रेवेन्यू बढ़ा है। इसके साथ साथ अगर हम ये देखें तो जो ऑनलाइन शॉपिंग होती है उसमें करीब 75 परसेंट की ग्रोथ हुई है कैश ऑन डिलीवरी सेगमेंट को लेके। पहले लोग क्रेडिट कार्ड यूज करते थे, लेकिन जब करेंसी वापस ही करनी है और कंजम्पशन ही करना है तो खासकर जो फूड डिलीवरी चैनल्स रहे जैसे जोमेटो, स्विगी टाइप, उनका ये कहना है कि करीब 75 परसेंट उनकी कैश ऑन डिलीवरी में इजाफा हुआ डिलीवरीज में, और ज़्यादातर लोगों ने 2000 के नोट दिए। तो कुल मिला के वो सर्कुलेशन से भी वापस आया। दूसरा जो बैंकों की तरफ से फीडबैक आया कि बहुत सारे लोगों ने अपने लोन टाइम पे वापस कर दिए, क्योंकि जब पैसा उनको डिपॉजिट करना ही था, रख नहीं सकते थे, तो उन्होंने अपने लोन वापस कर दिए। तो इससे बैंकों की जो बुक्स हैं वो भी काफी हद तक क्लीन हो गई। इसके अलावा जब बैंक सिस्टम इंप्रूव हो रहा है, कंजम्पशन इंप्रूव हो रहा है, तो ओवरऑल इसका जीडीपी पे भी प्रभाव पॉजिटिव पड़ेगा। और यही कारण है कि अगर पूरी दुनिया में अगर हम देख रहे हैं कि रिसेशन है, इकोनॉमिक स्लो डाउन है, तो कहीं ना कहीं भारत की अर्थव्यवस्था को सपोर्ट करने के लिए ये जो 2000 के नोट जो वापस करने का फैसला लिया गया था 19 मई को, इसका भी योगदान रहा कि पिछले 3-4 महीनों में भारत की अर्थव्यवस्था में एक बूस्टर का काम किया। और जो रियल एस्टेट अभी तक जिसको हम कहते थे कि demonitization के बाद एकदम लड़खड़ा रहा है, रियल एस्टेट में भी एक बूस्ट आया, क्योंकि जिन लोगों ने कैश अपने पास रखा हुआ था और बैंक में नहीं जमा कराना चाहते थे, उन्होंने प्रॉपर्टीज में पैसा लगाया। और ज्वेलरी और ऑर्नामेंट्स की इसमें डिटेल नहीं है, मुझे उम्मीद है कि वहाँ पे भी एक बूस्टर का काम करेगा। और सबसे अच्छी बात जिसको लेके चिंता हमेशा रही कि मार्केट में लिक्विडिटी क्राइसिस आ जाएगा, वो नहीं हुआ, क्योंकि लोगों को बाजार में या मार्केट में या बैंकों में जब भी वो 2000 का नोट लेके गए तो उनको बदले में दूसरी करेंसी आसानी से मिल गई, इसलिए लिक्विडिटी क्राइसिस भी नहीं हुआ। तो दोस्तों, जाते जाते 2000 का नोट भारत की इकोनॉमी में एक पॉजिटिव छाप छोड़ गया है। हाँ, अगर आपके पास कोई 2000 का नोट पड़ा है तो आप उसको सोवरनियर की तरह रख सकते हैं, क्योंकि अगर 30 तारीख के बाद वो लीगल टेंडर तो रहेगा, लेकिन शायद बैंक और दुकानें या मार्केट उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। हो सकता है कि आपको आरबीआई जाके चेंज कराना पड़े, और जब आप आरबीआई जाके चेंज कराएंगे या चुनिंदा ब्रांचेस को जहां पे आरबीआई नॉमिनेट करेगा वहां जाके अगर आपको बदलवाना होगा तो हो सकता है कि वहां पे केवाईसी और उसके ऊपर थोड़ी और पूछताछ हो कि ये नोट कहां से आया, क्यों अभी तक नहीं जमा कराया, वगैरह वगैरह। तो उस झंझट से बचने के लिए अगर आपके पास 2000 के नोट हैं, आप उनको 30 तारीख से पहले जाके जमा करा सकते हैं या बदलवा सकते हैं। बाद में भी वो लीगल टेंडर रहेगा, लेकिन थोड़ी सी मुश्किलें बढ़ेंगी अगर आपको उसको एक्सचेंज कराना होगा। हाँ, आप अगर उसको सोवरनियर की तरह रखना चाहते हैं एज ए you know यादगार के रूप में, आप रख सकते हैं, रिजर्व कर लीजिए। हो सकता है 10, 20, 30 साल बाद जब उस उन नोटों की ऑक्शनिंग होगी तो निश्चित रूप से शायद मुनाफा हो जाए, क्योंकि वो एक कलेक्टर्स आइटम बन जाएगी। तो दोस्तों, जिस दिन ये डिसीजन हुआ था उस दिन भी मैंने आपसे चर्चा की थी। अब ये आखिरी हफ्ता है, 30 सितंबर तक हमें 2000 के नोट जमा कराने हैं। अगर आपके पास हैं आप जमा करा सकते हैं। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों, फैमिलीज और सिस्टम में शेयर कर दीजिए। अगर किसी के पास पड़े हैं तो वो भी इस जानकारी का फायदा उठाए और 2000 का नोट जाते-जाते इस देश को क्या दे के गया, वो चर्चा मैंने आपके साथ करी है। उम्मीद है आपकी आज की चर्चा आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं, इस चैनल को SCRIBE कर सकते हैं। आपने वक्त निकाला, आपका धन्यवाद। फिर मुलाकात होगी एक और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक वंदे मातरम।